सो हे गाइस, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं आपकी कट ऑफ के बारे में, जिसके ऊपर आपका काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि सर अब हमारा एग्ज़ाम हो चुका है तो नेविक डीबी, जीडी और यांत्रिक की इस बार एग्ज़ाम कट ऑफ क्या होगी, कितने नंबर पास होने वाले हैं और मैट कितने पर जाएगी। प्लीज़ आप इसके ऊपर वीडियो बनाइए, तो आपके लिए वीडियो आ चुका है। सब कुछ जानकारी आपकी कट ऑफ को लेकर इस वीडियो में देने वाले हैं। कट ऑफ पर एक नज़र डालेंगे, इस बार कितना जा सकता है फर्स्ट 2022 वाले बैच का। तो प्लीज़ वीडियो अंत तक देखना, आज का वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। हो सके तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर नहीं हो पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आईसीजी की तरफ से कोई भी अपडेट आता है सबसे पहले आपके लाते हैं, पल पल की जानकारी आपको बताते हैं। तो अब बात करते हैं आपकी कट ऑफ के बारे में और सभी कैटेगरी के बारे में बातें करने वाले हैं। आप जनरल से आते हो, ईडब्ल्यू से आते हो, ओबीसी, एससी, एसटी, ठीक है। इस बार आपकी पासिंग कट ऑफ क्या रह सकती है इंटेल। तो साथियों एक बात आपको बता दें, आपकी पासिंग कट ऑफ जो कि एग्जाम कट ऑफ हम कह सकते हैं, यदि आप सोच रहे हो कि हम नेविक डीबी, जीडी या यांत्रिक एग्जाम पास कर लेते हैं तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा कोस्ट गार्ड में, तो ये बात आप गलत सोच रहे हो। यदि आप अपना एग्ज़ाम पास कर लेते हो, कट ऑफ में आपका नाम आ चुका है, इसके बावजूद दोस्तों आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। केवल ये स्टेज फर्स्ट की कट ऑफ लगेगी, तो आप इससे ये कह नहीं सकते कि आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। जो बताएंगे क्लियर बताने वाले, अंत तक इस वीडियो को देखना। बहुत बच्चे गलती कर देते हैं इसी में ही कि भाई एग्ज़ाम पास हो चुका है, अब हमारा हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होने वाला आईसीजी में, इंडियन कोस्ट गार्ड में, अब कोई नहीं रोक सकता। फिर क्या होता है, स्टेज सेकंड ही कट ऑफ जाती है, उसमें निकाल दी जाते हैं, फिर रोते रहते हैं कि भाई थोड़ा और मेहनत कर लेता तो आज सिलेक्शन हो जाता। तो यही बात हम आपको बताना चाह रहे हैं। तो आप स्टेज फर्स्ट की कट ऑफ में मत रहिए कि आपकी कट ऑफ तीस जाएगी, तैंतीस जाएगी, पैंतीस जाएगी। ये भाई बेफजूल की बात है, इन पर ध्यान मत दो। टारगेट आपको कितना रखना है ये मेन मुद्दा है कि आपको सिलेक्शन चाहिए तो इतने का टारगेट आपको रखना है और इतने नंबर आपके होने चाहिए, तब जाके आईसीजी में आपका सिलेक्शन होने वाला है। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है। तो पिछली बार की एग्ज़ाम कटअप को ध्यान में रखते हुए इस बार आपकी कटअप क्या जा सकती है आपको बता दें, सबको डिपेंड करता है आपके पेपर पर। दोस्तों देखा जाए तो आपका जो पेपर आया था ना ज़्यादा हार्ड ना ज़्यादा इजी, मीडियम लेवल का आपका पेपर आया था, हम कह सकते हैं मॉडरेट। और सत्ताईस और अट्ठाईस तारीख को जीडी का जो पेपर हुआ था वो थोड़ा टफ था औरों के मुकाबले देखा जाए। जिन्होंने एग्ज़ाम दिया उनको तो पता होगा। तो पिछली बार जो आपका पेपर आया था मॉडरेट आया था, यानी कि हम कह सकते हैं मीडियम, और इस बार भी आपका पेपर मीडियम आया है। और स्टेज फर्स्ट की कटअप कितनी गई थी ये आप जानते होंगे भली बात ही, तैंतीस, पैंतीस, इकतालीस और आप सभी क्या पैंतालीस, ठीक है, ये आप जानते होंगे साठ में से यदि आपने डीबी में अप्लाई किया है। बाकी आपको बता दें ये तो आपका स्टेज फर्स्ट का कट ऑफ है, आप देख सकते हैं क्लियर ही। बैच सेकंड 2021 ये खाली आपकी एग्जाम कट ऑफ थी, हम कह सकते हैं पासिंग कट ऑफ। यदि आप इसको पास कर लेते हो, एग्जाम पास कर लेते हो, क्वालिफाई कर लेते हो तो आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। तो ये कंफर्म मत रखना कि आप फिजिकल पास कर लेते हो, रिटन एग्जाम पास कर लेते हो तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तब भी दोस्तों आप पानी में नहीं हो पूरे में, आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला तब तक दोस्तों जब तक आप फाइनल मेरिट लिस्ट में जगह नहीं बना लेते हो। और आपको मेरिट में जगह बनानी है तो आपको।
इतने नंबर लाने पड़ेंगे तब जाके दोस्तों कोस्ट गार्ड में आपका सिलेक्शन होने वाला है। चाहे आपने जीडी का एग्ज़ाम दिया हो, डीबी का या यांत्रिक का। जनरल वालों को दोस्तों 80 प्लस का टारगेट रखना है। यदि आपके इतने नंबर बैठ रहे हैं तो तैयारी आप अभी से शुरू कर दो। ये मत सोचो कि आपकी एग्ज़ाम कट ऑफ 70 जाने वाली है, 75 जाने वाली है। भाई आप पास तो हो जाओगे, लेकिन आने वाले टाइम में निकाल दी जाओगे तो उसका क्या फ़ायदा है। उससे बढ़िया तो आगे की सोचो ना, फुल और फाइनल इस बार सिलेक्शन लेना है तो जनरल वालों को 80 प्लस तो लाने पड़ेंगे। और जिन भाइयों ने एग्ज़ाम दिया है नीचे कमेंट करके बताओ कि आपके कितने नंबर बैठ रहे हैं, ये बात आप समझ चुके हो। तो जनरल वालों को 80 प्लस का टारगेट रखना है। ओबीसी की कट ऑफ जा सकती है 70 प्लस, तो भाई आपको इतने नंबर चाहिए चाहिए तब जाके आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो यदि आपके इतने नंबर बैठ रहे हैं तो तैयारी शुरू कर दो फिजिकल की, ताकि आने वाले स्टेज में आपको निकाला नहीं जाए। और जो बात हमारी बुरी लग रही है उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, लेकिन दोस्तों फैक्ट और रियल यही है। तो आप देख सकते हैं ओबीसी को 70 प्लस का टारगेट रखना है। पिछली बार जो स्टेज सेकंड की कटऑफ गई थी 71 गई थी, और ईडब्ल्यूएस वालों को पैंसठ प्लस का टारगेट रखना है आपको यदि आपने जीडी में अप्लाई किया। और नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके कितने नंबर बैठ रहे हैं, कितने नंबर आ सकते हैं। और यदि आप एससी या एसटी से आते हैं, इसमें भी आपको पैंसठ प्लस का टारगेट रखना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों देखा जाए तो जीडी का जो पोर्शन था थोड़ा टफ था, तो आपकी इस बार कट ऑफ कम जा सकती है। और पोस्ट हम आपको बता दें कुल मिलाकर 260 हैं, तो कट ऑफ तो ज़्यादा जाएगी जाएगी। इतने के बीच आपके नंबर होने चाहिए। तो तैयारी आप अभी से शुरू कर दो, क्योंकि जब रिजल्ट आएगा काफ़ी कम टाइम मिलने वाला है। यदि आपके इतने नंबर बैठ रहे हैं जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, तो लग जाओ तैयारी में। और यदि आप डीबी की तैयारी कर रहे हो, एग्ज़ाम दिया है आपने, तो जनरल वालों को टारगेट 50 प्लस का रखना ही पड़ेगा 60 में से। तो 60 में से आपको 50 नंबर लाने पड़ेंगे, तब जाके आपका डीबी में सिलेक्शन होने वाला जनरल वालों का। नीचे कमेंट करके बताओ कि आपके कितने नंबर बैठ रहे हैं। और यदि आप ओबीसी से आते हैं तो आपको 50 प्लस का टारगेट रखना है, ठीक मेरे भाई। और ईडब्ल्यूएस से आते हैं तो 40 का, एससी से आते हैं 40 का, एसटी से आते हैं 40 का, 40-40 का टारगेट रखना है आपको। और तब जाके आपका डीबी में सिलेक्शन होने वाला। कुल मिलाकर 50 पोस्ट है डीबी की, तो आप इससे भी अनुमान लगा सकते हैं। तो कटअप तो आपका ज़्यादा जाएगा। 60 में से आपको 50 प्लस का टारगेट रखना है जनरल को और ओबीसी वालों को, तब जाकर दोस्तों डीबी में आपका सिलेक्शन होगा फर्स्ट 2022 वाले बैच में। तो इतनी सी बात आप समझ चुके हो। अब बात करते हैं तीसरे नंबर की यांत्रिक की। दोस्तों यदि आपने यांत्रिक एग्जाम दिया है तो 70 नंबर तो आपके होने चाहिए, तब जाके आपका सिलेक्शन होगा यांत्रिक में। जनरल और ओबीसी की बात कर रहे हैं तो इतने नंबर आपको चाहिए चाहिए पास होने के लिए, तब जाकर दोस्तों आप वर्दी ले पाओगे। नीचे कमेंट करके जरूर बता के जाना है कि आपका कितना स्कोर बैठ रहा है। और यदि आप E W S, S C या एस टी से आते हैं तो 60 नंबर आपको लाने पड़ेंगे, तब जाके यांत्रिक में आपका सिलेक्शन होने वाला है। कमेंट जरूर करना कितने नंबर आपके बैठ रहे हैं, ठीक है। तो हमने आपको बता दिया तीनों के बारे में।
और इस वीडियो में बात करी है हमने फुल एंड फाइनल की कटअप के बारे में, वो नहीं कि जो आपकी एग्ज़ाम कटअप कितनी जाने वाली है, कितने नंबर पास हो पाएंगे। भाई आप एग्ज़ाम पास करो, कोई बात नहीं है, लेकिन आपका सिलेक्शन होना चाहिए। मेन मुद्दा तो यही है, एग्ज़ाम पास कर लोगे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला आपका। बाकी बहुत बच्चे एग्ज़ाम पास करेंगे, फाइनल तक नहीं पहुंच पाएंगे, तो आपको फाइनल तक जाना है भाई, सिलेक्शन लेना, आपको वर्दी लेनी है जो आपने सपना देखा था। तो सीधी सी बात है भैया जी, आपके इतने नंबर तो होने चाहिए, तब जाके आप डीबी, जीडी और यांत्रिक में सिलेक्शन ले पाओगे। बाकी आप नीचे कमेंट करो और बताओ हमें कि आपका पेपर कैसा गया था, एग्ज़ाम में कितने नंबर आपके आ सकते हैं। और यदि आपके सत्तर प्लस अस्सी प्लस हैं तो आप फिजिकल की तैयारी अभी से शुरू कर दो। बात मत कहना कि सर आपने बताया नहीं, क्योंकि इस बार आपका फिजिकल बहुत जल्दी होगा रिजल्ट आने के बाद ही, ठीक। बाकी हमने आपके रिजल्ट को लेकर वीडियो बना दिया, यदि आपने देखा नहीं है तो देख लेना, चैनल पर वीडियो आपको मिल जाएगा, सबको जानकारी दे दी है कब आने वाला है। और आज हमने बात करी है आपकी कटअप के बारे में, कितने नंबर पर आप पास हो पाओगे और Merit List में जगह बनाने के लिए कितने नंबर चाहिए। और जाते जाते एक बात आपसे कहना चाहते हैं कि पासिंग कटअप के भरोसे मत बैठो, ये खाली आपको दिलासा देगी, सिलेक्शन नहीं दिलाने वाली है। सिलेक्शन तो दोस्तों आपको फाइनल कटअप ही दिलवाएगी, तो आपको उसका टारगेट रखना है। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था। अब जो भी आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट कर देना, नहीं तो हम Telegram पर आ गए, आप Telegram पर जाना और सर्च करो Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, यहाँ पर आप कुछ भी हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर दो, शेयर कर दो और छोटी सी विनती आप चैनल सब्सक्राइब कर लेना। हम आपके लिए पल पल की जानकारी लाते रहते हैं, कोई भी अपडेट आता है आईसीजी की तरफ से। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखना। जय हिंद।